सच, साहस, सरोका प्रतियोगता में गाज़िपूर प्रथमिस्थान पर अधिकारियों और कर्मचारियों ने खुशी कम होगा सैतिस्वी अखिल भारती प्राईज बनी इंद्रा मेराथन का आयोजन खेल मंत्री ने दोड को दिखाई हानी जंड कपड़े की दुकान पर लगी आग सामा सहीत ब्रांडिट कपड़े जलकर राग नमस्कार मैं हुमयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राईम टीवी वक्त हो गया हुत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का खबर आगरा से है जहां बिश्व धरोहर सब्ता को देखते हुए एसाई ने 19 नवंबर से 25 नवंबर तक ताज महल समेथ देश के सभी एतिहासिक इमारतों में सैलानियों को निशुलक प्रवेस का तौफ़ा दिया वहीं परेटकों की संख्या में बड़ाई जाफा भी दर्ज किया गया नवंबर से 25 नवंबर तक विश्व धरोहर सब्ता मनाया जाएगा यह एसाई ने परेटकों को एक बड़ा तौफ़ा भी दिया है ताज महल सहित अन्य इमारतों को निशुलक कर दिया है यानि आज विश्व धरोहर सब्ता 19 नवंबर को ताज महल और अन्य इमारतें फिरी रहेंगी आप तस्बीरों में देख सकते हैं लंबी लंबी कतारे लगी हैं लोग विश्व धरोहर सब्ता को मना रहे हैं वो निसुल्क जो ताज महल और लाल किला है उसमें काफी बीड भी आ रही है इस वक्त हम मौझूद हैं आप साथ और से देख सकते हैं यह आगरा फोर्ड है यहां पर बड़ी संक्याम है सैलानी आगरा फोर्ड का दीदार करने आ रहे हैं और अगर हम बात करें एसाई टीम की और पुलिस पिरसासन की तो पुलिस पिरसासन के भी यहां पुक्ता इंतिजाम किये गए हैं सभी जगाओ पर पुलिस पिरसासन और एसाई टीम के करमचारी मौझूद हैं अपने सही होगी उमर के साथ जीशान अहमत बता दे ताज महल को देखने के लिए परियतक भारी संख्या में पहुच रहे हैं देश के कई अबारतों में फ्री एंट्री की गई है 19 नवंबर से 25 नवंबर तक free entry रहेगी बता दें आगरा समेथ कई इमारतों में free entry रहेगी इस खबर पर जादा जानकारिक लिए हमारे समवादाता जिशान हम से जुड़ेंगे जिसान विश्व धरोवर सप्ता को देखते हुए आगरा समेत तमाम इमारतों में फ्री एंट्री रहेगी एक बड़ा तवफ़ा है क्योंकि आगरा में दुनिया की खुबसूरत इमारत ताज मेहल है। पारेटोगों की बीड़ भी उम्री है हलाकि मैं आपको बता दूँ कि जो एहतियासिक इमारत है ताजमेल आट मार्च महीला दिवस को भी ये एसाई के दोआरा फिरी किया जाता है और हटारा अप्रेल को हैरिटेज डे के रूप में जो मनाया जाता है उस दिन भी ये एसाई की तरफ से फ्री रहता है तो कह सकते हैं पारेटोगों से हमारी बात हुई तो काफी उस्ता का महल है और काफी खुस भी पारेटग नज़र आ रहा हैं बड़ी संक्या में ताजमेल और आगरा फोर्ट और जो आगरा में अन्य इमारते हैं उन पर बड़ी संक्या में पारेटग पहुंच रहे हैं जी मायूरी जी जिसांच जैसा कि अभी आपने बताया कि बड़ी संक्या میں परेटग पहुंच रहे हैं बेशक नेशूल्ख प्रवेस है और अभी पारेटक बढ़ भी सकते हैं तो सुरक्षा के क्या कुछ इंतिजाम किये गए हैं देखिए बिलकुल मैं आपको बता दूँ एसाइ टीम के दोरा सुरक्षा की अगर बात की जाए तो वहाँ पर सिक्योर्टी गार्ड भी तैनात किये गए हैं पारेटको के लिए और अगर हम जिला पिर्सासन की बात करें तो जिला पिर्सासन की भी महा पर मुस्तेदी है जिला पिर्सासन के भी तमाम फोर्स महा पर एमारतों पर लगाएगा हैं क्योंके पारेटको को किसी भी तरीके की कोई अभी सुभीदा का सामना नहीं करना पड़े जिए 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 एक हफ्ते तक कई कारक्रम वहां होने हैं, कौन कौन से कारक्रम होंगे? जी बिलकुल मैं आपको बता दूँ, जो वर्ल्ड हेरिटेज वीक है, उसमें एसाई के दोवारा एक दिन के लिए ताज महल और अन्ने अमारतों को फिरी किया गया है, वाकि ये जो वर्ल्ड हेरिटेज वीक है, ये फूरे सब्ता मनाया जाएगा, कई उसमें कारक्रम भी किय जाएगे, हाला कि एसाई की दोवारा जो बताया गया है, कि कई कारिकरिम किये जाएगे, लेकिन एक दिन के लिए ताज महल और अन्ने अमारतों को फिरी किया गया है, निस्ति किया गया है, धन्यवाज जशान तमाम जानकारियों के लिए प्रियागराज में पूरु प्रधान मंत्री भारत रतनु स्वर्गी स्रीमती इंद्रा गांधी के जन्म दिवस पर अखिल भारती इंद्रा मेरतन का आयूजन किया गया जिसमें प्रियागराज के एतिहासे किस्तल आनंद भवन में मेरतन दोड को खेल मंत्री गिरिस यादव ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया बताने की आनंद भवन से शुरू होकर मेरतन दोड प्रियागराज के यमुना पारशेत्र के दांदूपुर से वापस होकर मदन मो पानों ने मेराथन पर कबजा किया मेराथन में शेर सिंग जैपूर प्रथम इस्थान विक्रम बगेडिया पूरे दुटी के साथ अनिल कुमार प्रियागराज तीसरे इस्थान पर रहे वहीं महिला वर्ग में ओलेंपिक सुधा सिंग ने बाजी मारी है पर देश की पूर प्रधार्म नंत्री श्रीमती पर्गी सिर्मती इंदरा गांधी के समर्थी में 1985 से लगातार मेराथन का करक्रम हो रहा है तेल बिवाग द्वारा आयोजित होता है आज उसी के क्रम में उनकी समर्थी में ये करक्रम का उध़ाटन हुआ है देश भर के इसमें जो है हमारे खिलाड़ी हैं और यह कहा जा कि यह देश का सबसे बड़ा मेराथन प्रतियोगता होते हैं आज जो है सैतिस्वा इंद्रा मेराथन दौर है जिसमें सेक्रो धावकों ने भाग लिया हुआ है तो इसमें हम लोगों ने अपने नज़्दी की लोग भाई बड़े भाई चोटे भाईयों के साथ जलपान की दिवस्ता की गई कि भाई वो दोड़ रहे हैं मेहनत कर रहे हैं तो उनको पानी की असकता तो होगी खबर लखनव से है जहां जिला अधिकारी सूरपाल गंगवार ने तहसिल सरोजनी नगर में जन सुनवाई की फरियादियों की जन सुनवाई कर त्वरित निस्तारण के निर्देश दिये समस्या के निस्तारण के बाद अधिकारियों से फीडबैक लेने की भी जानकारी दी खबर राइबरेली से है जहां तेज रफ्तार ओवरलोड ट्रेक्टर ट्रॉली की बेरिंग तूटने से बड़ा हादसा हो गया हादसे में एक की मौत और कई लोग गंभी रूप से घायल हो गया वहीं पूरे मामले में प्रशासन और एर्टियों के अधिकारियों की लापरवाही सामने आई है गोंडा में पुलिस अधिक्षक आकास तोमन ने धाने पुर्थाने का निरिक्षड किया इस दोरान पुलिस अधिक्षक ने शिकायतों के संबन में अभी लेकों को तलब कर निरिक्षड किया और FIR दर्ज किये जाने की प्रक्रिया से लेकर बिवेचना तक की जानकारी ली इसके साथ ही पुलिस अधिक्षक ने IGRS कक्षवा महिला हेल्थ डेक्स पर की जाने वाली कारवाई के संबन में अभी लेकों की जाचकी और आवश्यक दिशानर देश दिये स्रावस्ती में 62 बटालियन विंगा के कमांडेंट रवींद्र कुमार राजेश्वरी के नेतरुत में भारत नेपाल सीमा परिस्तित सी कंपनी गुर्जर गौरी के SSB जवानों ने विभिन असलहे की प्रदर्सनी लगाई जिसमें केंडरी विद्याले विंगा के छाच्छात्राओं को असलहों को दिखाया गया और उनके बारे में बारी किया बताई गई इसके साथ ही केंद्री विद्याले के छात्र भी कंपनी सुया में पहुचकर भारत नेपाल सीमा निर्धारड के लिए लगे इस तंबो के बारे में जानकारी हासिल की वहीं SSB जवानों ने बच्चों को पड़ोसी देश नेपाल के मैत्री पूर संबंधों के महत्व को समझा अंबेडिका नगर के अगबरपुर कोतवाली शेत्र में महिलाओं एवं बालिकाओं पर हो रही आपराधी घटनाओं को रोकने के लिए मिशन सक्ती के तहत पुलिस सदिक्षक के निर्देश पर एंटी रोमियो प्रभारी द्वारा महिलाओं एवं बालिकाओं को के मुताबिक शेत्र में कॉलेज जा रही छात्रा से एक मंचले ने छेड़ चाड़ और मारपीट की जिसको सबक सिखाते हुए छात्रा ने महिला थाने में शिकायत की महिला थाना अध्यक्ष ने ततपरता दिखाते हुए मंचले युवक को गिरफतार किया है और कारवाई करते हुए जेल भेजा है अपनी कॉलेज जाती हूँ और मुझे एक लड़का छेड़ रहा है आते जाते मुझे परिशान कर रहा है तो आज ही मैं उसको पहिती पुड़ के आई से मैं उसको पकड़ के लाई हूँ और पूछताज करके उसको एंटी रोंगयों के तहप मैं इसको जेल भी भेज रही खबर गाजीपूर से है जहां बेसिक सुक्षय विभाग के द्वारा आयुजित मंडली बाल करीड़ा प्रतियोगता में गाजीपूर प्रथम रहा और इस दोरान स्काउट गाइट के बैंड पर अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ पूरे गाजीपूर शेहर में खू वहन ने रौन दिया और इस हादसे में एक यूवक्त की दर्दनाक मौत हो गई जिसके बाद मौत की खबर सुनते ही पर जनों में कोहराम मच गया वहीं मौके पर पहुची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया मामला की बाती है मेरे लड़का चाट पर से किर गया था ठीक है तो उसे देखने के कार्ड से इने के साथ एक और है मैंने धंसे नहीं देखाया हूँ जेब पहुचे तो लड़की हमारी बोली कर पापा मामा आए गए तो मैं दुकान पर गया हूँ नमकी मिस्वड लेने ज दात पूड़े लड़की तो हमारे गवाले खुणा ओगाली लड़की हम ने कोई वात ना मेदा आगा इसा अजागी अब गोलना हमारों की अगरे तो कम तेकम तेकम जोचा लेक ए जहां जाह कुचे रहें और एक मुला जी आ इना टीनि ए जिनोगे आ बना रही है उन्हें चाहूने प्यांग दिया खबर राइबरेली से है जहां के बच्छरावा में कपड़े की दुकान में शौर सरकिट से भी सड़ाग लग गई और आग लगने से दुकान के सारे सामान के साथ करोडों के ब्रांडेट कपड़े जल कर खाक हो गए वहीं उत्रप्रदेश की खबरों में इतना ही देजबुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें प्राइम टीवी कर दो अबड़ कर दो अबड़ है गए अब दो कर दो आए आप दो कर दो आप दो आप्समेश अबड़र अब दो